फिर हम जो है ना वो अपना
हाय एवरीवन गुड इवनिंग कैसे हैं आप लोग? तो क्या बोले? आज अभी तुरंत अभी हमको जाना है, कोर्ट निकलना है। मतलब पर्व त्यौहार के दूसरा दिन जाना पड़े तो मन थोड़ा उदास रहता है, नहीं मन करता है कोर्ट कचहरी जाने का। लेकिन कुछ कुछ का, ऐसा काम ही पड़ जाता है ना कि जाना है। तो अभी ना टाइम हो रहा है तीन बज के सत्रह मिनट और आज है वेडनेसडे। तो निकलते हैं हम। बस तैयार हुए, तैयार होके बैठे हुए थे। हम बोले कि थोड़ा सा वीडियो भी शूट कर ले, क्योंकि इन दिनों पता है हम व्लॉग वीडियो बनाने में ना बहुत ध्यान नहीं दिए थे। और मतलब क्योंकि है मेरा इसी से सब कुछ अभी, जो भी चल रहा है, जैसे भी है, इसी से है। तो हमको इस पर तो ध्यान देना पड़ेगा कि क्योंकि ये काम एज अ काम अब हम देखते हैं। तो <clears throat> बस निकल रहे हैं। मम्मी पापा को बोल करके तैयार हो गए हैं, कपड़ा डाल लिए और क्या तैयार होंगे। बस। आ रहे हैं ना मम्मी? हाँ। निक्की आ रहे हैं ना? उसके बाद निकल गए थे हम कोर्ट के लिए। मतलब अभी तो कोर्ट कचहरी भी बंद है, लेकिन ऑफिशियल जो भी काम है ना वो अभी भी हो रहा है कोर्ट में। तो वकील भी आए हुए थे मेरे और हमको डीएलएसए में भी काम था मतलब जो सरकारी वकील है उसके लिए भी काम था। और हाई कोर्ट में जो केस हुआ है ना तो वहाँ वहाँ के लिए भी काम था, क्योंकि अभी मेरा नवंबर में रांची हाई कोर्ट में भी डेट पड़ा है। तो मेन पता है क्या प्रॉब्लम हो जाता है कि वकील वगैरह का जो फ़ी होता है ना, प्राइवेट वकील का बहुत ज़्यादा होता है। पिछले बार हम हाई कोर्ट में मेरा ये लोग केस किए थे ना ससुराल वाले जो सेक्शन नाइन का केस हुआ था तो उसमें भी बहुत पैसा खर्चा हुआ था। और अभी देखिए मेरे पास ना ऐसा नहीं है कि मेरा यूट्यूब का एक फ़िक्स इनकम है कि पचास हज़ार कमा रहे हैं तो पचास हज़ार ही अगले महीना आएगा, ऐसा कुछ नहीं है। और हमको उतना में सब कुछ देखना पड़ता है, सब कुछ। तो कोई फ़िक्स इनकम तो है नहीं, इसीलिए ना थोड़ा हमको प्रॉब्लम हो जाता है। और एक एक्स्ट्रा हम खर्चा बर्डन नहीं लेना चाहते हैं तो इसीलिए हमको सरकारी वकील चाहिए था। भाई मेरा अभी है ही नहीं तो हम कहाँ से करेंगे? और उस सामने वाला आ, मतलब कुछ अगर बच्चे का भी रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाए तो समझ में भी आता है। तो वो सिर्फ़ एक मेरा तो रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं था ना, लेकिन तीन साल हम किए ना एक अकेली औरत होकर के हर तरफ़ से फाइनेंशियली बोलिए, अगर बच्चे का तबीयत ख़राब होता है वो सब चीज़ में बोलिए, हर तरफ़ से, हर तरफ़ से हम कोशिश किए हैं। हम पता है कभी भी अपना खुशी नहीं देखे हैं, चाहे जो भी हो, लेकिन हम कभी भी मतलब फैमिली को या फिर बच्चे को या किसी को भी हम छोड़ कर नहीं चलना, कभी नहीं चले हैं ऐसा। लेकिन पता नहीं क्यों मेरे ज़िंदगी में, ठीक है हम ये नहीं बोलेंगे कि मेरे साथ ही क्यों हुआ, क्योंकि हम इस चीज़ पे बिलीव करते हैं ना कि जो होता है अच्छे के लिए होता है। तो हम वहाँ डालसा से निकल गए थे और जो मेरा काम था वो प्रॉपर काम मेरा हो गया था। फिर हम रिक्शा लेकर के घर पे भी पहुँच गए।
तो गई अभी जस्ट पहुँचे घर और कपड़ा उपड़ा भी नहीं चेंज किए मतलब अभी हमको थोड़ा सा हेडेक जैसा लग रहा है, फिर से हमको रांची भागना, रांची आना, रांची जाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। लेकिन हमको क्या ही बोले, समझ में नहीं आता है ना कि हमारे ससुर जी क्यों ऐसा कर रहे हैं। भगवान खुद उनको दो दो बेटी दिया है, लेकिन उनके दिमाग में इतना भी भेजा में अक्ल नहीं है। अपने पति को तो बाद में बोलेंगे, क्योंकि हम जानते हैं ना कि वो वो खुद पे कितना स्टैंड है और वो खुद से क्या ही कर सकते हैं, वो हमको बहुत अच्छे से पता है। घर के मालिक हैं हमारे मुर्गा प्रसाद अग्रवाल जी, और कम्प्लीटली हर कुछ उनके हाथ में है। अगर अलग करने का किसी किसी का है भी तो वो कहीं ना कहीं ससुराल वाले का है भी और उनका भी है। भगवान उनको दो दो बेटी दिया है, दो दो बेटी दिया है, लेकिन उसके बावजूद भी उनके दिमाग में इतना भी नहीं है कि आज हम जिस तरह से किसी और की बेटी को और ख़ुद उस घर की जो पोती है मेरी मौली गुड्डू जी की बेटी, तो खुद जो इतना तकलीफ़ बच्चे को तीन साल से दिए हैं, मतलब जो कर्म आदमी करता है ना वो कहीं ना कहीं निकल के आता है। यह ठीक है ये मेरा कर्म होगा, कहीं ना कहीं होगा, पिछले जन्म का जो भी होगा, तो लेकिन जो अभी वो लोग मेरे साथ किए हैं वो भी उनको मिलेगा। और जितना हमको भगाए हैं, दौड़ाए हैं, जितना मेरे साथ कलह हुआ, जितना कलेश हुआ, सारा कुछ यहाँ का किया यहाँ भोगना पड़ेगा इंसान को। फ़िलहाल तो अभी हमको फिर से रांची निकलना पड़ेगा, अभी अभी नहीं, कुछ दिन के बाद ही रांची निकलना है, नवंबर में। और सेकेंड नवंबर को मेरा बर्थडे है, तो उस दिन भी हमको शायद पता नहीं उस दिन कौन सा दिन पड़ रहा है, उस दिन भी हमको कोर्ट में काम है। मौली हमसे बोल रही थी, मम्मी उस दिन नहीं जाना ना मम्मी, प्लीज़ उस दिन नहीं जाना। <laughs> बच्चा है उसको क्या ही समझ है, लेकिन हाँ बच्चा बच्चा लोग भी समझदार होता है, समझदार होता है वो लोग, समझती है, वो जानती है, बहुत कुछ जानती है, बहुत कुछ देख रही है, तो पता है उसको। ये जो हाई कोर्ट का पेपर लेना अभी बहुत ज़रूरी था हमको, क्योंकि यहाँ पे भी जा कर के एक बार ही सब कुछ फेस टू फेस करना ज़रूरी है। वही ना कि आदमी समझता नहीं है किसी का भी प्रॉब्लम क्या है क्या नहीं है। बस लोग जजमेंटल होते हैं, जज करते हैं। हाय आ जाओ। मौली बिटिया ट्यूशन पढ़ रही थी भाई, हमारी फुनचुनिया ट्यूशन पढ़ रही थी भाई। फुनचुनी का तबीयत कैसा है अभी? बाबू तबीयत कैसा है?
अच्छा।
तबीयत ठीक है? मेरे बच्चा लव you so much.
कुछ लाई?
क्या लाते? लाए हैं ऐसा चीज़ कि तुमको खाना नहीं है वो चीज़।
क्या?
बनाना। नाक से सर्दी आ रहा है। <laughs> अभी दवाई पिलाएंगे बाबू को दवाई। मेरा छुन्नू मुन्नू, मेरा पुतुन। हाँ गाइस को नमस्ते कर दो तो हाथ जोड़ के बेटा नमस्ते कर दो।
नमस्ते।
नमस्ते। मौली को नमस्ते करने आ गया, नमस्ते करने आ गया है।
सुन के देखा ना।
आ हा हा हा, सर्दी में बड़ा काम आने वाला चीज है मौली।
तो आप भी सुन के
आप भी छूंगी ना, कैसे सूंघेंगे गाइस यहाँ? <laughs> पुतुन आ रही है। चलो चल तो उधर मैम चली गई।
हाँ।
तो
इतना जल्दी छुट्टी कर दे रही है।
इतना जल्दी छुट्टी कर दे रही है, टाइम पे ही छुट्टी हुआ है। मौली उसमें मत लगाओ बेटा, नहीं तो फिर लगाओगी ना फिर पूरा ये लगेगा। तो गाइस यही सारा बात है, कोर्ट कचहरी का भी काम बस बहुत जल्दी हम चाहते हैं कि ये सब चीज़ से हम निकल जाए, ख़त्म हो जाए और ज़िंदगी में आगे बढ़े, टेंशन से मुक्त रहे, क्योंकि इतना ज़्यादा लोड लेकर के आदमी बहुत बहुत बढ़िया से तो नहीं चल सकता है। कहीं ना कहीं टेंशन होता ही है ना, एक्स्ट्रा टेंशन होता है ये सब चीज़। तो यही सारा बात है, क्या ही बोले।
चलो।
चैनल पे नए होंगे सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा और
नहीं मैं टकराव कैसे हो गया? अपना बाल लंबा मैं लड़का लोग का बाल लगाने जाता हूँ। ना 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 ना
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
ना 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 ना।